नमस्कार साथियों, मैं Atul Kumar Dixit और एक ऐसी कहानी जो सबको सुननी चाहिए, क्योंकि ये हम सभी के जीवन से जुड़ी हुई कहानी है। एक बार क्या हुआ कि एक मकड़ी ने सुंदर और मजबूत जाला बुनने का फैसला किया ताकि उसमें ढेर सारी मक्खियां और कीड़े मकोड़े फंसें और उसे भरपेट भोजन मिले। उसने कमरे के कोने में अपना जाला बुनना शुरू किया। तभी उसकी नज़र एक बिल्ली पर पड़ी जो उसे देखकर हंस रही थी। मकड़ी ने बिल्ली से हंसने का कारण पूछा और अक्सर ऐसा होता है कि अगर हम कोई कार्य कर रहे हैं और कोई हंस रहा है तो हम, हमारी नज़र तुरंत उस पर पड़ती है कि आखिर क्या वजह है कि वो हंस रहा है। ऐसा ही मकड़ी ने सोचा तो बिल्ली ने जवाब दिया, तो और क्या करूं, ये जगह बिल्कुल साफ सुथरी है, यहाँ तो मक्खियां भी नहीं हैं, ऐसे में कौन फंसेगा तुम्हारे जाले में। मकड़ी वह जाला अधूरा छोड़कर दूसरी जगह की तलाश करने लगी। उसे पास में ही एक खिड़की नजर आई। उसने वहां जाला बुनना शुरू कर दिया। तभी एक चिड़िया आई और मकड़ी का मजाक उड़ाते हुए बोले, अरे मकड़ी, तुम भी कितनी मूर्ख हो, ये खिड़की से तेज हवा आती है, तुम अपने जाले के साथ उड़ जाओगी। मकड़ी ने वह जाला भी अधूरा छोड़ दिया। वह सोचने लगी कि अब कहाँ जाला बनाया जाए। काफ़ी समय बीत गया और अब उसे भूख भी लगने लगी। बार बार कोशिश करने से वह बहुत थक चुकी थी और उसके अंदर अब और ताकत नहीं बची थी। वह भूख से बेहाल होने लगी। उसने पास से गुजर रही एक चींटी से मदद मांगी। चींटी बोली, मैं बहुत देर से तुम्हें देख रही हूँ, तुम बार बार अपना काम शुरू करती और दूसरों के कहने पर उसे अधूरा छोड़ देती हो। जो लोग ऐसा करते हैं उनका यही हाल होता है। साथियों, इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी दूसरों की बातों में आकर अपने निश्चय का बदलाव नहीं करना चाहिए। हम अपने काम को, हम अपनी कोशिश को बदल देते हैं और यही हमारी हार का कारण भी बनता है। यानी कि जो लक्ष्य एक बार हम निर्धारित करें उस पर अंत तक चलें, कोशिश करें और निश्चित ही आप उसमें सफल हो पाएंगे।